Hello everyone, welcome to our YouTube channel. Start करेंगे यूनिट थर्ड। इससे पुरानी वीडियोस आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा, यदि नहीं देखी है तो रिवीजन नहीं किया है तो साथ के साथ रिवीजन भी करते चलिएगा। चलिएगा, एक Discussion group बना रखा है, चाहे तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज जो एक telegram channel है मेरे नेम से, उस चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी अपडेट्स हैं वो सारे आपको वहीं पर मिलेंगे कि न्यू क्लास का जो लिंक वगैरह वो सब आपको वहाँ पर मिलता रहेगा, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं आज हम यूनिट थर्ड, जिसमें हम बात करेंगे गणित के उद्देश्य एवं परिप्रेक्ष्य। कुल मिलाकर मेन बात रहेगा हमारा गणित के उद्देश्य। गणित के दो तरह के एम्स होते हैं, narrow aims and broad aims, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, तो वही आज हम पढ़ने वाले हैं। बात करें विश्व की प्राचीन एवं वर्तमान सभी सभ्यताओं में गणित का एक महत्वपूर्ण स्थान रहा है। अगर पूछा जाए कि विश्व की प्राचीन सभ्यताओं या वर्तमान सभ्यताओं में किस विषय का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान रहा है, गणित है, विज्ञान है, इतिहास है, सामाजिक विज्ञान है, क्या है, तो आपको वहाँ पर गणित ही टिक करना है। Sir James Dean sir James Jeans ने कहा है कि ईश्वर एक सर्वोच्च गणितज्ञ है जिसने क्रमबद्ध और व्यवस्थित ब्रह्मांड की रचना की है। अगर आप कभी ध्यान से ऑब्जर्व करो अपने आसपास के वातावरण को, तो आपको उसमें एक तरह का पैटर्न दिखाई देगा, एक तरह का पैटर्न दिखाई देगा। अगर आप किसी फ्लावर को देखते हो तो उस उस फूल की जो पंखुड़ियाँ होती हैं उनमें एक पैटर्न दिखाई का दिखाई देगा। अगर आप पत्ती को देखें तो उस पत्ती में एक तरह का पैटर्न दिखाई देगा। तो हर एक जगह आपको एक पैटर्न दिखाई देता है। भाई भगवान जो होते हैं ना, वो बहुत ही बड़े गणितज्ञ थे ना। गणित के उद्देश्य, डेविड व्हीलर डेविड व्हीलर के अनुसार ज़्यादा गणित जानने की अपेक्षा कैसे गणितीयकरण किया जाना ये ज़्यादा उपयोगी है। गणित ज़्यादा जानने का मतलब कि गणित के बारे में बहुत सारा नॉलेज आ जाए, इससे ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चों का गणितीयकरण कैसे हो। अब बच्चे के गणितीयकरण का मतलब क्या होगा, तो गणितीयकरण यानी कि मैथमेटाइजेशन। मैथमेटाइजेशन का मतलब ये होता है कि वह गणित की तरह चीज़ों को सोच सके। गणित की तरह सोचने का मतलब अमूर्त चीज़ों के बारे में सोच सके, कल्पना कर सके, समस्या समाधान कर सके, समस्या उत्पन्न कर सके। समस्या उत्पन्न करने का मतलब कि किसी सिचुएशन में किस किस तरह की प्रॉब्लम्स जनरेट हो सकती है उनको पहले ही दिमाग में लगा ले। मान लो एक डैम बन रहा है, ठीक है, अब डैम बनने से सबको ये तो पता चल गया कि यार सिंचाई की समस्या दूर हो जाएगी, बिजली बनने की समस्या दूर हो जाएगी, गर्मियों में पानी पीने की जो समस्या है वो दूर हो जाएगी। लेकिन अगर ज़्यादा बारिश होती है या फिर डैम आपका फट जाता है तो उससे क्या क्या समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं उसके बारे में व्यक्ति सोच सके। वहाँ के जो जानवर है वहाँ पर किस प्रकार का इफेक्ट पड़ेगा, वहाँ का जो पारिस्थितिक तंत्र है वो किस तरह से प्रभावित होगा। तो ये सारी चीज़ें कब सोचेगा व्यक्ति, तब उसके दिमाग, जब उसके दिमाग का गणितीयकरण हो जाएगा। गणितीकरण के लिए छात्रों की योग्यताओं को विकसित करना ही गणितीय शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है। तो गणितीय शिक्षा का मुख्य उद्देश्य सिर्फ इतना है कि गणितीकरण करने के लिए छात्र की योग्यताओं को विकसित करना। और गणितीकरण करना ही तो सबसे टफ काम है ना, लोगों का सामने वाला अमूर्त चिंतन कर सके, अमूर्त चीज़ों के बारे में सोच सके, ये सबसे बड़ी बात है।
जॉर्ज पोलिया, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है DSSSB के आपके एग्जाम में, ठीक, कि जो broader aims and narrow aims हैं ये किसने दिए हैं, तो जॉर्ज पोलिया ने दिए हैं। जॉर्ज पोलिया की जो बुक है मैथमेटिकल डिस्कवरी, याद रखिएगा, शायद प्रीवियस वीडियो में मैंने इसके बारे में बताया हुआ है, अगर आपने कहीं नोट नहीं करा तो कर लीजिएगा, काफ़ी एग्जाम्स में पूछा गया है, काफ़ी शिफ्ट्स में भी आया है कि मैथमेटिकल डिस्कवरी बुक किसने लिखी, जॉर्ज पोलिया ने, या जॉर्ज पोलिया ने कौन सी बुक लिखी, मैथमेटिकल डिस्कवरी। दो एम दिए हैं, narrow aim and broad aim. गणितीय क्रिया का शाब्दिक अर्थ है गणितीय सूत्रों तक पहुंचना। सामान्य रूप से गणितीकरण का संबंध गणित में विकसित अवधारणाएं, प्रक्रियाएं, विधि व ज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों के उपयोग से है। जब कोई व्यक्ति अपने सभी क्रियाकलापों या व्यवहार में व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध रूप से अपने आप को गणितीय सटीकता के साथ प्रदर्शित करने की क्षमता प्राप्त करता है, तो हम बोलते हैं कि यार उस व्यक्ति ने गणितीकरण की क्षमता हासिल कर ली हो। उसके विचारों में व्यवस्थितता होनी चाहिए, उसके विचार मीन्स व्यवस्थित होना चाहिए, वह क्रमबद्ध विचार हों उसके, और ये सारी चीज़ें अगर उसके अंदर आ जाती है तो हम कहते हैं कि उसने गणितीकरण की क्षमता हासिल कर ली है। गणितीकरण की क्षमता को समस्या समाधान, स्वयं परीक्षण के द्वारा समस्या का हल ढूंढना, अनुमानित या सन्निकटन जिसे हम बोलते हैं अप्रोक्सीमेशन। अप्रोक्सीमेशन का आप कैसे कर सकते हो बच्चों में कि बच्चे के सामने जैसे वाइट बोर्ड होता है या ब्लैक बोर्ड जो भी है आपके क्लास में, आप बच्चों से बोल पूछ सकते हो कि चलो अनुमान लगाओ इसकी लेंथ कितनी होगी। आ, किसी बच्चे से पूछ सकते हो अनुमान लगाओ इसकी ब्रीथ कितनी है, अनुमान लगाओ कि तुम्हारे घर से स्कूल कितने किलोमीटर या कितने मीटर के डिस्टेंस पर है। ठीक, सुनिश्चित करना, प्रतिरूपों का उपयोग करना, दृश्यावलोकन, प्रस्तुतिकरण, तर्क, ये सारी चीज़ें आपके गणितीयकरण के अंदर आ जाती हैं। इनका विकास कैसे कैसे करना, वो सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। एक अच्छी समस्या समाधान विधि इस पर, इस अवधारणा पर कार्य करती है कि जीवन की समस्याओं का एक से अधिक हल हो सकता है। बिल्कुल सही बात है। समस्या समाधान विधि यही बताएगी कि जो आपकी लाइफ की स्किल्स, लाइफ की प्रॉब्लम्स हैं, एक प्रॉब्लम के मल्टीपल सॉल्यूशन पॉसिबल है। ठीक, उचित निर्णय लेने के लिए तर्क और विश्लेषण के उपयोग की आवश्यकता होती है। समस्या समाधान क्रियाकलाप गणित को वास्तविक संसार से जोड़ता है। तो कौन सी एक्टिविटी मैथ्स को रियल लाइफ से जोड़ती है? तो समस्या समाधान पर जो बेस्ट जो एक्टिविटीज़ होती है वो मैथ्स को रियल लाइफ से जोड़ देती हैं। अन्वेषण का उपयोग, यूज ऑफ ह्यूरिस्टिक्स, नई नई चीज़ों को खोजना, नई नई विधियों को खोजना, नए सूत्र बनाना, ये सारी चीज़ें आपके ह्यूरिस्टिक्स में आ जाएंगी। अनुमान और सन्निकटन, अनुमान और सन्निकटन वही हुआ है कि जिसके बारे में मैंने बात करा था अभी। आप बच्चों से बोल सकते हो क्लास की लेंथ ब्रीथ मापने के लिए बोल सकते हो। अच्छा, आप बच्चों से ये अनुमान लगाने की बोल सकते हो कि चलो अब अपना स्वतंत्रता दिवस आ रहा है, स्वतंत्रता दिवस पे अब बच्चों को देखो मिठाई भी मिलने वाली है, और जो ध्वजारोहण होगा, ध्वजारोहण के लिए हम फूल माला भी लेकर आएंगे, छोटे कुछ कार्यक्रम वगैरह भी आएंगे तो म्यूजिक सिस्टम्स भी आएगा, आ, कुछ कार्यक्रम होंगे, गेस्ट आएंगे, गेस्टों के लिए भी हमें कुछ गिफ्ट देना पड़ेगा। अच्छा बताओ इस सब में कितने का खर्चा हो जाएगा? तो बच्चों से अनुमान लगाने के लिए बोलो, जब बच्चे अनुमान लगाएंगे तो उन्हें पता चल जाएगा कि यार ये चीज़ों, ये चीज़ें अप्रोक्स इतने में आ जाती हैं तो इतने तक का खर्चा होगा। समुचित उपयोगिता optimisation as it is statement आया हुआ है DSSSB में।
ठीक, दो हज़ार शायद अठारह और उन्नीस दोनों में देखा है मैंने ऐसा क्वेश्चन। देखो एन एन आई ओ एस में आपको एक बात बता देता हूँ क्लियर अच्छा सही तरीके से, और आप समझ सुनना ज़रा कि एन आई ओ एस पढ़ाने को कोई और व्यक्ति भी पढ़ा देता, बट ये कोई नहीं बताता कि यार ये जो लाइन है ये लाइन DSSSB के इस पेपर में आई है, यहाँ से क्वेश्चन DSSSB में ऐसा बनकर आया है, या फिर DSSSB में यहाँ से ऐसा क्वेश्चन बनकर आ सकता है। वो तो आपको तभी बता सकता है सामने वाला जब उसने खुद DSSSB के सारे प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स को देख रखा हो, उनको एनालिसिस कर रखा हो, ठीक है ना बात। तो जो भी मैं बताता हूँ किसी भी लाइन को लेकर कि यहाँ से DSSSB में क्वेश्चन आया हुआ है, अगर आप सारे प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लगाओगे तो आपको कहीं ना कहीं क्वेश्चन पेपर में ये वर्ड आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। और इसी पे आधारित मेरे अदर जो हाईलाइटेड पॉइंट रहते हैं, जैसे ये जो हाईलाइटेड पॉइंट है ये इसी पर आधारित रहते हैं कि अगर यहाँ से क्वेश्चन बनकर आया है तो इसके साथ जो और ऑब्जेक्ट ऊपर कुछ पॉइंट ऊपर दे रखे हैं, कुछ पॉइंट इसके नीचे दे रखे होंगे, तो वहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन बनकर आ सकता है। चलो तो इसे पढ़ लेते हैं हम। समुचित उपयोगिता का अर्थ है उपलब्ध संसाधनों परिस्थितियों का पूर्णतम उपयोग करते हुए लक्ष्य को प्रदान करना। देखिए होता क्या है, कोई गणित का टीचर है, अब गणित का टीचर क्लास के अंदर एंटर करा या फिर स्कूल के अंदर एंटर करा, अब स्कूल के अंदर जब वो गया तो उसे स्कूल के आसपास कौन-कौन सी चीज़ें दिखी जिसका वो यूज़ कर सकता है पढ़ाने के लिए, उन चीज़ों का पूर्णतः उपयोग हो। अगर मान लो हम एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लें, जो आपका व्हाइट बोर्ड है, ब्लैक बोर्ड व्हाइट बोर्ड जो भी है, आजकल व्हाइट बोर्ड ज़्यादा चलते हैं तो मैं व्हाइट बोर्ड लिख देता हूँ ना। बोर्ड है, आप व्हाइट बोर्ड का पूर्णतः उपयोग कर पा रहे हो या फिर नहीं कर पा रहे हो। मान लो आपकी क्लास थोड़ी एडवांस है और उसमें प्रोजेक्टर लगा हुआ है, अगर उसमें प्रोजेक्टर लगा हुआ है तो उस प्रोजेक्टर का पूरी पूरी तरीके से उपयोग कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, तो उसे हम बोलते हैं ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि समुचित उपयोगिता। जो भी चीज़ आपके पास है उसका पूरी तरह से उपयोग कर पाओ। समुचित उपयोगिता का विचार सदैव आसान नहीं होता, लेकिन उपलब्ध सूचनाओं के सर्वोत्तम उपयोग के आधार पर बुद्धिमत्तापूर्ण चुनाव एक गणितीय कौशल है जिसे प्राथमिक विद्यालय स्तर पर भी सिखाया जाता है। समुचित उपयोगिता मीन्स ये काम करना आसान नहीं होता है, लेकिन अगर कोई समुचित उपयोग कर रहा है, ऑप्टिमाइजेशन कर पा रहा है, तो हम बोलेंगे यार उसका आईक्यू लेवल थोड़ा सा अच्छा है, उसके अंदर मैथ्स की एक स्किल है, तो इसे आप प्राइमरी लेवल पर भी सिखा सकते हो। प्रतिरूपों का यूज उपयोग, यूज ऑफ पैटर्न्स, तो बच्चों को आकार, डिजाइन, घटना की निरंतरता, अंकों के समूह का अध्ययन करके क्रमबद्धता, इन सबको पहचानने के लिए आ, पहचानने के लिए बोल सकते हो या फिर इसके लिए उन्हें एक्टिविटीज़ दे सकते हो। गणित में आगन विधि द्वारा समस्या हल करने का पर रखता है, ये तो ठीक है। प्रतिवेदन, रिप्रेजेंटेशन, गणितीय प्रवस्था जिसमें राशियों, आकारों, रूपों का इस्तेमाल होता है, गणित का सर्वोत्तम उपयोग है। राशियां, प्रतिरूपों, विभिन्न प्रकार के माध्यम से समस्याओं का प्रतिवेदन गणित की एक प्रमुख उपयोगिता हो जाती है। मतलब कि यार देखो जो राशियां हैं, मान लो राशियों में आपकी लीटर, मीटर, जो किलोमीटर, ये सारी चीज़ें हैं, ये सब आ जाती हैं, जिससे हम मानते हैं कि किलोग्राम वगैरह। अगर मैं आप, अगर एक बच्चा बोलता है कि सर मेरे स्कूल से घर की दूरी जो है ना, मेरा स्कूल, मेरा घर ए जगह पर है और मेरा स्कूल बी जगह पर है, मेरे घर से स्कूल की दूरी मैंने ना अंदाज़ा लगाया ये, ये लगभग 2.5 किलोमीटर है। आपने बोला चलो अच्छा 2.5 किलोमीटर को आप मीटर में चेंज करते हैं, तो आपको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, आपको इसको हज़ार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो 2500 मीटर हो गया। अच्छा इसको मिलीमीटर में चेंज करते हैं तो फिर ये कितना हो जाएगा, लगभग दो लाख पचास हज़ार मिलीमीटर हो जाएगा। तो ये क्या हुआ, ये हुआ रिप्रेजेंटेशन, यानी कि प्रतिवेदन। हमने एक ही राशि को तीन तरह से प्रेजेंट कर दिया, तो ये प्रति रिप्रेजेंटेशन होता है। तर्क एवं प्रमाण, रीजनिंग एंड प्रूफ मैथ्स पे होते ही हैं, गणित तर्क एवं प्रमाणों पर ही आधारित होती है। यहाँ पर जैसे इसके लिए बताया गया है कि भाई ये एक वो लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, एक सीरीज लिखी हुई है। अब एक व्यक्ति ने बोला कि यहाँ पे कुछ ऐसा चल रहा है, स्क्वायर करो माइनस वन करो, स्क्वायर करो माइनस वन, स्क्वायर करो माइनस वन, स्क्वायर करो माइनस वन, इस तरह से, ठीक है। फिर एक व्यक्ति ने बोला कि नहीं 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 ये नहीं चल रहा, मुझे कुछ ऐसा लग रहा है, तीन प्लस बारह, पंद्रह प्लस बारह प्लस आठ, पैंतीस प्लस बारह प्लस आठ प्लस आठ, तिरसठ प्लस बारह प्लस आठ प्लस आठ प्लस आठ, निन्यानवे प्लस बारह प्लस नौ प्लस आठ प्लस आठ प्लस आठ, कुछ इस तरह से चल रहा है। तो एक ही सिचुएशन के लिए दो अलग अलग तर्क लगा सकते हैं और दो अलग अलग तर्क लग जाते हैं। संबंध बनाना, मेकिंग कनेक्शन, दो चीज़ों के बीच में संबंध बनाना भी आपका गणितीय कौशल के अंदर आ जाएगा। गणितीय संवाद, गणितीय संवाद ये देखिए कि एक्स वाई से दोगुना तथा बावन अधिक है और वाई बराबर पचहत्तर है तो एक्स का मान बताओ। अब एक्स वाई से दोगुना है तथा बावन अधिक है, इस लाइन के लिए डायरेक्ट हम इतना सा लिख सकते हैं कि x is equal to two y plus fifty two, तो ये गणितीय संवाद है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रेखा रूपरेखा 2005 में स्पष्ट उल्लेखित है कि गणित के संकीर्ण उद्देश्य यानी कि नैरो एम्स, गणित के नैरो एम्स में उपयोगी क्षमताओं विशेषकर संख्यांक यानी कि न्यूमेरल्स को बच्चे समझ सकते हैं। न्यूमेरल्स मतलब कि हम वन को ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं और एक ऐसे भी लिख सकते हैं। संख्या संक्रिया, जोड़ घटाना, गुणा भाग, मापन, दशमलव, प्रतिशत से संबंधित का विकास करना है। मतलब ये जो चीज़ें हैं ये गणित के संकीर्ण उद्देश्य के अंदर आ जाती हैं। आई बात समझ में। अब एग्जाम में होता यह है कि चार ऑप्शन से रहते हैं और ये पूछा जाता है कि इनमें से कौन से संकीर्ण उद्देश्य है, इनमें से कौन से संकीर्ण उद्देश्य नहीं है। तो देखो इसमें ज्यामिति नहीं आया, इसमें बीजगणित नहीं आया, आ, और क्या नहीं आया, इसमें अनुपात समानुपात नहीं आया। तो ये सारे आपके गणितीय संकीर्ण उद्देश्य के अंदर नहीं आते हैं। ये विस्तृत उद्देश्य जिसे हम बोलते हैं ब्रॉड एम्स, उसके अंदर आते हैं। गणित शिक्षा के लिए विवृत एवं संक्षिप्त उद्देश्यों पर विचार कीजिए। यहाँ पर विवृत और संक्षिप्त उद्देश्य दोनों को ही मिला के लिखा हुआ, इसको एक बार अच्छे से पढ़ लेना, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। ठीक, ये जस्ट पढ़ने का है इसलिए मैं इसे स्किप कर रहा हूँ। आप चाहें तो अभी जस्ट वीडियो पे पॉज कीजिए और इसको पढ़ कर देखिए।
विशिष्ट उद्देश्य, स्पेसिफिक एम्स क्या होते हैं? गणितीय शिक्षा के विशिष्ट उद्देश्य कक्षा कक्ष में प्रभावशाली अधिगम पद्धति की योजना बनाने में, सही विधि डिजाइन करने में, पाठ्यक्रम सामग्री तैयार करने में, मतलब विशिष्ट उद्देश्य इन सब में सहायता करते हैं। आप विशिष्ट उद्देश्य हो क्या कह सकते हैं? विषय की मूलभूत अवधारणा, पद्धति स्पष्ट हो, गणितीय अधिगम के लिए प्रेम, विश्वास, रुचि का सृजन करना, गणित विषय में रुचि और आत्मविश्वास का विकसित करना, तो ये सारे विस्तृत उद्देश्य के अंदर आ रहे हैं। सटीकता के लिए प्रोत्साहन करना, नैरो एम में सटीकता नहीं आती, पहले तो बच्चे गलती कर रहे हैं करने दो, हमें बस ये देखना है कि बच्चा कर तो रहा है, लेकिन जब बच्चा आ, हम बड़ी क्लास में आएगा तो ब्रॉड एम्स में जब हम जाएंगे तो भाई हमें देखेंगे कि यार करा तो है इसने क्वेश्चन, पर इसने सही करा है कि नहीं करा है। वर्तमान तथा भविष्य से जोड़ना, गणित में कलात्मकता देखना, कलात्मकता देखने को हम ये कह सकते हैं क्वेश्चन को कितनी अच्छे तरीके से अरेंज करा है, या फिर जब जियोमेट्री में आप डायग्राम बना रहे होते, एक ट्रायंगल बना रहे होते, इस तरह से आर्क लगाकर, आप जैसे कि आर्क लगाकर क्या बनाते हो, आर्क लगाकर आप ये भी बनाते हो, एंगल भी बनाते हो, तो इन सबको बस समझ सके, इनमें कलात्मकता दिखा सके कितने स्पष्ट तरीके से बना पा रहा है। विद्यार्थियों में नियमितता, अभ्यास, धैर्य, स्वावलंबन ये सब कुछ आए। अन्य विषयों का गणित में उपयोग करना, गणितीय भाषा चिन्हों से परिचित कराना, उच्च कक्षा के लिए उच्च कक्षा के गणित अध्ययन के लिए तैयार करना। ये स्टेटमेंट, ये वाला जो स्टेटमेंट है ये सीटेट में बहुत बार आया हुआ है। ये जो स्टेटमेंट है ये किस प्रदर्शित करता है? उच्च कक्षा के गणित के लिए तैयार करना, ये गणित का एक विस्तृत उद्देश्य है गणित सिखाने का, यानी कि ब्रॉड एम है। विद्यार्थी को गणितीय प्रदर्शन के लिए तैयार करना, यही विस्तृत उद्देश्य के अंदर आ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा गणित का अनुदेशात्मक उद्देश्य, यहाँ पढ़ लेना आपको पता चल जाएगा कौन सा अनुदेशात्मक उद्देश्य है। गणित के लिए परिप्रेक्ष्य, visions of visions for school mathematics, school mathematics के लिए क्या विजन्स हो सकते हैं? परिप्रेक्ष्य ऐसे आदर्श से संबंध रखता है जिसे हम प्राप्त करने की इच्छा रखते हैं। एक उच्च परिप्रेक्ष्य में उच्च गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रेरित रहता है। ठीक है, विजन तो भाई वही होता है ना कि हमें ये प्राप्त करना है, जैसे इंडिया विजन 2020 था, हालांकि अब तो 21 चल रहा है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 ने क्या बोला कि गणित को एक ऐसे वाहन के रूप में सादृश्य करना चाहिए जिसमें बच्चों को सोचने, तर्क करने, करने, तर्कपूर्ण ढंग से अभिव्यक्त करने के लिए प्रशिक्षित किया जा सके। स्टेटमेंट याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किस एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड है। गणितीय शिक्षा के लिए क्या क्या विजन हो सकते हैं? सबसे इंपॉर्टेंट विजन तो ये है कि बच्चे गणित को आनंदपूर्वक तरीके से सीखें। बच्चों में गणित के प्रति जो डर है उस डर को हमें निकालना है, ठीक है, और उन्हें बताना है कि गणित एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। बच्चे महत्वपूर्ण गणित सीखें। महत्वपूर्ण गणित का मतलब ऐसे गणित को सीखें जिसको बच्चे यूज़ कर सके, सिर्फ रट ना लें उसे, उसको अपनी डेली लाइफ में यूज़ भी कर सकें। बच्चे सार्थक समस्या उठाएं और हल करें। बच्चे प्रॉब्लम्स भी उठाएं, भाई मैथ्स पढ़ाते टाइम क्या क्या समस्याएं आ सकती हैं या डेली लाइफ में कौन कौन सी प्रॉब्लम्स है जो गणित से रिलेटेड हैं, फिर उनको सोल्व भी कर सकें।
अमूर्त प्रयोगों को समझ सके। अमूर्त प्रयोग जैसे हम अंक गणित, बीज गणित, ज्यामिति का यूज़ करते हैं, ये कहीं ना कहीं अमूर्तता से संबंधित रखती हैं, तो इनको वह चीज़ों को वह समझ सके। तो ये हमारे उद्देश्य हो जाते हैं। अध्यापक कक्षा के प्रत्येक बच्चे के साथ इस विश्वास के साथ काम करे कि प्रत्येक बच्चा गणित सीख सकता है। ये स्टेटमेंट सी टेट में तो बहुत ही बार आया हुआ है और भी अदर टेट एग्जाम्स में आया है कि बच-, प्रत्येक बच्चा गणित सीख सकता है, हर एक के अंदर एबिलिटी है कि गणित सीख सकता है। बच्चे और गणित शिक्षा, गणित अधिगम और गणित की समस्या, गणित में क्या क्या समस्या आती है, भय और असफलता, गणित को लेकर कई बार डर रहता है, इसी वजह से बच्चे असफल हो जाते हैं। निराशाजनक पाठ्यक्रम, हमारा पाठ्यक्रम ऐसा है कि मैथ्स को लेकर तो एक्टिविटी ना के बराबर होती हैं और सिर्फ सूत्रों को रटने रटने पर ध्यान दे दिया जाता है, तो इस वजह से प्रॉब्लम होती है। अपर्याप्त अधिगम सामग्री, सिर्फ हम गणित पढ़ाने के लिए ओनली बुक का ही यूज़ करते हैं, बुक के अलावा भी हमें काफ़ी चीज़ें हैं जिनका हम यूज़ कर सकते हैं, हमें उनका यूज़ करना चाहिए। निष्कृष्ट आकलन पद्धति, आकलन पद्धति ऐसी हो जिसमें आ, बच्चे अपने अपने हिसाब से आंसर कर पाए, मतलब कि सिर्फ रटने पर बेस्ड ना हो। जैसे कि यहाँ पर लिखा कि किन दो संख्याओं को प्लस करने पर आठ आएगा, अब उत्तर लिखने के लिए सात स्वतंत्र है, लेकिन टू प्लस सिक्स क्या आएगा, इसके लिए स्वतंत्र नहीं है। तो हमें ऐसे क्वेश्चन देना है जिसमें ओपन एंडिंग, जो ओपन एंडेड हो, जिसमें बहुत सारे आंसर्स आ सकते हैं, ताकि बच्चा अपने हिसाब से दिमाग लगा के उनको सोल्व कर सके। शिक्षक की अपर्याप्त तैयारी, कई बार टीचर्स ही तैयारी करके नहीं जाते हैं, टी-, टीचर ही को प्राइम प्राइम नंबर में उलझ जाते हैं, तो बच्चों को कहाँ से आएगा। को प्राइम प्राइम होते हैं आपके अभाज्य से अभाज्य संख्याएं। गणित अधिगम की, शिक्षण अधिगम की पद्धति, किताबी ज्ञान कक्षा में निराशा का सृजन करता, सिर्फ किताबी ज्ञान कक्षा में निराशा बता देगा, बच्चे में को बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं आएगा। ये गणितीय अधिगम को निराश, उबाऊ और रुचिपूर्ण बना देगा, रटने पर बल देगा और अधिगम के बजाय शिक्षण पर बल देना, समझ शक्ति अनुप्रयोग कौशलों को विकसित करने की उपेक्षा करना, ये सारी चीज़ें हैं। ये सारी चीज़ें क्या हैं, इन सारी चीज़ों का हमें क्या करना है, इनका हमें उपयोग नहीं करना है कक्षा में, इनका उपयोग नहीं करना है। यही वो चीज़ें हैं जिनकी वजह से गणित को बच्चे आनंदपूर्वक तरीके से नहीं समझते और गणित में रुचि नहीं लेते हैं। कक्षा से बाहर गणित शिक्षा, बच्चे सिर्फ अध्यापक से ही नहीं सीखते, परंतु वे अन्य बच्चों से बातचीत करके अपने आसपास के परिवेश से भी सीखते हैं, अपने ज्ञानेंद्रियों सुनकर, देखकर, सूंघकर, चखकर, इन सबसे भी वो सीख रहे होते हैं। हमारा उद्देश्य है कि विद्यालय में ऐसे आनंददायक, रुचिपूर्ण अधिगम वातावरण बनाएं जिससे कक्षा के भीतर और कक्षा के बाहर सीखने के बीच कोई दीवार ना रहे। बच्चा क्लास के भीतर सीख रहा हो या बाहर सीख रहा हो, उसे ऐसा नहीं लगे यार मैं क्लास में बैठा रहता हूँ तब तो मैं बोर हो जाता हूँ या फिर मेरा दिमाग खराब हो जाता है टीचर, मैथ्स के टीचर को देखकर ही। लेकिन जब मैं बाहर कुछ एक्टिविटी कर रहा होता हूँ या फिर मैं घर पर ही कुछ हिसाब लगा रहा होता हूँ तो मैं आराम से कर लेता हूँ। तो इनमें बच्चों को डिफरेंस ना लगे, बच्चों को लगे कि जितनी आसानी से मैं घर पर कर रहा होता हूँ गणित, उतनी आसानी से मैं क्लास में भी कर सकता हूँ। ठीक, ये सारी चीज़ें यहाँ पर कुछ उदाहरण वगैरह दिए हुए हैं, आप इन उदाहरणों को चाहे तो पढ़ सकते हैं जस्ट इंटरेस्ट के लिए।
विद्यालय के बाहर से जीवन से ज्ञान को जोड़ने के कार्य क्षेत्र। देखो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं जिसके जिसके माध्यम से हम गणित को बाहरी जीवन से जोड़ सकते हैं। अभी मैं आपको कुछ अंडरलाइन कराऊंगा। DSSSB में चार ऑप्शन आए थे, चार या तीन ऑप्शन आए थे और दिया हुआ था कि केवल एक गणित को जोड़ता है बाहरी जीवन से या दूसरा गणित को बाहरी जीवन से जोड़ता है, तीसरा जोड़ता है, चौथा जोड़ता है, ऐसा कुछ करके। तो यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिए हुए ना, यहाँ से जस्ट एग्जाम्पल उठकर आए थे। अगर हम मार्केट की बात करें तो आप मार्केट में आप खरीदने बेचने कुछ भी करने जाते हो तो वहाँ पर लाभ हानि बिल तैयार तोलना इन सब में गणित का यूज़ होता ही है। बगीचा, एक तो यहीं से आया था, बगीचा से ही। जब आप मान लो बगीचा बना रहे हो तो बगीचा बनाने के लिए यार आपको कितने पेड़ लगाना है, कितनी लाइन में लगाना है, कितना एक जगह कितना पेड़ लगेगा, कितने पेड़ लग पाएंगे, तो ये सारे आपके गणित से रिलेटेड तो हैं। वास्तविक जीवन, ये एज इट इज लिखा हुआ था कि एक मेंढा कितना चलता है, इतना खिसक जाता है, एज इट इज लिखा हुआ आया था DSSSB में। और आपने प्रीवियस ईयर देखे हो तो बिल्कुल आपको पता चल जाएगा। तो एक मेंढक तीस मीटर खंभे पर चढ़ता है, बीस मीटर खिसक जाता है, सत्तर मीटर चढ़ना है, कितने दिन लगेंगे, ये भी आपका वास्तविक जीवन से जुड़ा हुआ है। डिज़ाइन बनाना, अलग अलग तरह की भाई पेंटिंग बनाना, कुछ भी डिज़ाइन बनाना। अगर मैं आपको बात करूं तो आपने शायद फोर्थ क्लास की NCERT देखी होगी। फोर्थ क्लास की NCERT में ही एक चैप्टर है, शायद फर्स्ट या सेकंड चैप्टर ही पैटर्न वाला। तो वहाँ पर आप देखोगे कि किस तरह से भाई ईंटों का पैटर्न बताया है, अलग अलग तरह के पैटर्न्स वहाँ पर बताए हुए हैं। तो डिज़ाइन बनाना भी आपका मैथ्स के अंतर्गत आ जाएगा। त्यौहार, भाई विभिन्न प्रकार के त्यौहार मनाते हैं, इन त्यौहार में भाई कुछ सामग्री खरीदने करने में कितना क्या खर्चा वगैरह आ जाएगा। अगर मान लो आपको टेंट लगाना है तो इसमें कितने का खर्चा आ जाएगा, मतलब कितना बड़ा टेंट लगाओ ताकि सारे लोग आ जाएं। चेयर ला रहे हो तो कितनी चेयर लाएं ताकि सारे लोग आ जाएं, ये सारी चीज़ें। खेल का मैदान, खेल का मैदान जब आप बनाते हो तो भाई आयताकार वर्गाकार किस आकृति का खेल का मैदान बना रहे हो। और इन गेम्स की बात करूँ तो हर एक गेम्स में भाई कितने खिलाड़ी को रखना है, कितनी देर गेम चलेगा, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारी चीज़ें गणित से ही तो जुड़ी हुई हैं। तो ये गणित को बाहरी जीवन से जोड़ती हैं, वास्तविक जीवन से जोड़ती हैं। गणित अधिगम को आनंददायक बनाना। बिना बोझ का अधिगम रिपोर्ट कहता है कि आनंदहीन अधिगम में बहुत कुछ पढ़ाते हैं परंतु सीखने के लिए समझने के लिए कुछ भी नहीं होता। आनंदहीन अधिगम मतलब जहाँ पर एक टीचर खड़ा होता है यहाँ पर चौक लेकर, ये चौक नहीं बना यार, ये तो धनुष बाण जैसा लग रहा है मुझे। यहाँ पर एक टीचर खड़ा हुआ है चौक लेकर और यहाँ पर बहुत सारे बच्चे बैठे हुए हैं। ये बस कोई कुछ नहीं बोलेगा, सब चुपचाप रहेंगे, बस टीचर पढ़ाएगा और सारे बच्चे सुनेंगे। अब इसमें टीचर पढ़ा तो बहुत कुछ देगा, बहुत सारी चीज़ें पढ़ा देगा, लेकिन बच्चों को समझ में तो इतना सा भी नहीं आएगा, ठीक है, उन्हें मज़ा तो बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो यही होता है कि आनंदहीन में पढ़ा तो बहुत देते हैं लेकिन क्या मतलब उसका। गणित अधिगम आनंददायक किस प्रकार से हो सकता है? प्रत्येक बच्चे के अधिगम अनुभवों को ध्यान में रखो, हर एक बच्चे से चीज़ें पूछो, आप उनसे डिस्कस करो। अमूर्त अवधारणाओं तथा स्थूल अवधारणाओं के बीच संबंध स्थापित करना सीखो।
विद्यार्थियों में जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए गणितीय खेल, पहेली, कहानी का उपयोग करना सीखें। अरे यार ये बहुत सारे हैं ना, पढ़ लेना ये सारे, आप सारे ही पढ़ लेना एक एक बार, क्योंकि अभी वीडियो की लेंथ ज़्यादा हो जाएगी और इनको पढ़ने का कोई मतलब है नहीं, समझना नहीं है इनमें, बस इनको जस्ट एक बार आप पढ़ लेना तो आपके दिमाग में अटक जाए कि क्या क्या चीज़ें हैं जिससे हम गणित को आनंददायक बना सकते हैं। ठीक, चाहो तो आप ये वीडियो पॉज करो, यहाँ पर ये वीडियो पॉज करके ये पढ़ो और इसके बाद दोबारा वीडियो पॉज करो और इसे पढ़ो। ठीक, इसमें कितने समकोण त्रिभुज हैं ये बताओ भैया। गणितीकरण के लिए उपयुक्त अधिगम वातावरण का सृजन। अब हमें अच्छा वातावरण भी बनाना है। हम अच्छा वातावरण कैसे बना सकते हैं? पहली बात तो बच्चे के बारे में जानना। अगर आप बच्चे के बारे में जानते हो तो आपको पता चल जाएगा कि यार इस बच्चे को कितना आता है, इस बच्चे को क्या नहीं आता है, किस लेवल तक का इस बच्चे को आता है, ये किस संस्कृति से बिलोंग करता है, जिस समाज से आ रहा है उस समाज में गणित का लेवल क्या है, ये सारी चीज़ें अगर आपको पता चल जाती हैं तो आप बच्चे के साथ मित्रतापूर्ण व्यवहार बना सकते हो। शिक्षण अधिगम कार्यक्रम। शिक्षण अधिगम कार्यक्रम जब आप पढ़ा रहे हो तो उस टाइम पर आप किस विधि, किस तरह की विधियों का वहाँ पर यूज़ कर रहे हो। आपके सिर्फ किताबों का ही तो यूज़ नहीं कर रहे, क्या आप कुछ कहानियों का यूज़ कर रहे हो, कुछ एग्जाम्पल्स का यूज़ कर रहे हो, कुछ उदाहरण का यूज़ कर रहे हो, वास्तविक जीवन से जोड़ रहे हो या नहीं जोड़ रहे, ये सारी चीज़ें। गणित अधिगम उपकरण। गणित अधिगम उपकरण में गणितीय पत्रिका, कहानी, पहेली, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। विद्यालय का वातावरण। विद्यालय का वातावरण ऐसा होना चाहिए कि विद्यार्थी गणित सीखने के लिए उत्साहित रहें। फॉर एग्जाम्पल गणित की जो दीवारें हैं, गणित की दीवारें हैं, बरामदे, वहाँ पर कुछ गणित से रिलेटेड चीज़ें लिख दी जाएँ, कुछ क्वेश्चन से लिख दिए जाएँ, बच्चों ने देख रहे हैं, छोटे मोटे पजल्स वहाँ पर दीवारों पर बना दिए जाएँ कि बच्चे आ रहे हैं, पजल्स को सोल्व कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें। अधिगम का कोना, एक अधिगम का कोना हो जिसमें कुछ चीज़ें रखी हो, जैसे फ्लैश कार्ड, पत्थर, चित्र, कट आउट कार्ड, कैलेंडर, ये सारी चीज़ें। मनोरंजक गतिविधियाँ आप करा सकते हैं। आकलन, विद्यार्थियों का आकलन सत्रों के दौरान उपलब्धियों के का अवश्य मूल्यांकन करें। सत्रों के दौरान मतलब कि जब आपका सेशन चल रहा होता है तो आप डेली भी बच्चे को ऑब्जर्व कर रहे हो, तो उसी टाइम पे जो चीज़ें बच्चा अचीव कर रहा है उनका भी आप रिकॉर्ड रखें। ठीक, इससे भी गणित आनंदपूर्वक बच्चों को बनेगी। उनको शारीरिक दंड नहीं देना है, विद्यालय में बिल्कुल दंड नहीं देना, उन्हें डांटना डपटना भी नहीं है फालतू में, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हो गई। तो ये यूनिट हमारी कंप्लीट होती है। इसके बाद हर एक यूनिट की समरी होती है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, इससे आपको फ़ायदा ही होगा, आपका एक क्विक रिवीजन हो जाएगा। तो थर्ड यूनिट हमारी फिनिश होती है अभी, इसके बाद हम फोर्थ यूनिट करेंगे। तो क्लास पसंद है तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। क्लास ज्वाइन करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।